नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत करते हैं आपका आपके और हमारे YouTube चैनल टोटलफार्मिंग में। किसान भाइयों, आज की वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे आपकी जो धान की फसल है उसमें पीलापन आने लगा है, ग्रोथ अच्छी नहीं हो रही, कल्ले अच्छे नहीं निकल रहे हैं, ये सारी समस्याएँ आ रही हैं और इन्हीं सभी के बारे में आपको जानकारी देंगे कि आपको क्या करना है और किन किन चीज़ों का प्रयोग करना है जिससे कि ये सब चीज़ें आपकी धान की फसल से दूर हो जाएंगी और अच्छी ग्रोथ और अच्छे कल्ले निकलेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाली घंटी दबा लीजिए ताकि आपको हमारी आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो किसान भाइयों, बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो बात करते हैं कि धान में पीलापन क्यों आता है। किसान भाइयों, धान में पीलापन आने के कई कारण हो सकते हैं। नंबर एक, नाइट्रोजन की कमी, जिसकी वजह से धान में पीलापन आता है। और दूसरा है, अगर आपकी धान की फसल में पानी जो है ज़्यादा दिन खड़ा रहा है तब भी पत्तियों में पीलापन आना शुरू हो जाता है। जैसे कि अभी आप वीडियो में देख रहे हैं, धान में इस तरह से पानी अगर खड़ा है और ज़्यादा दिन पानी खड़ा रहेगा तब भी धान में पीलापन आ जाएगा। तो उस समय आप क्या कर सकते हैं, धान का पानी का निकालने का निकास रखें और ज़्यादा दिन पानी को खड़ा ना रहने दें। वैसे तो धान की फसल है पानी की, पर पानी जो जितना पुराना होगा वो नुकसान करेगा। और बारिश अगर बराबर हो रही है और पानी निकल रहा है तो फिर तो कोई दिक्कत नहीं है। पीलापन आ रहा है तो उसके लिए हम आपको स्प्रे बताएंगे। और अगर इस तरह से पानी भरा हुआ है धान के खेत में तब आपको स्प्रे नहीं करनी, कम पानी में और बहुत नामात्र पानी तब आप स्प्रे कर सकते हैं। ज़्यादा पानी में आपको स्प्रे नहीं करनी, धान डूबा हुआ तो आप स्प्रे नहीं कर, ना करें। तो किसान भाइयों, बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो बात करते हैं कि धान की अच्छी ग्रोथ हो, अच्छी हरियाली आए, धान में धान की फसल दूर से देखने में बहुत अच्छी लगे, जैसे अभी आप वीडियो में देख रहे हैं। तो उस समय आपको एक स्प्रे करनी है। आपको स्प्रे में ती-, चार चीज़ें लेनी है। नंबर एक यूरिया, नंबर दो फेरस सल्फेट, नंबर तीन जिंक और नंबर चार बुझा हुआ चूना। ये चार चीज़ें आपको लेनी है और इसकी स्प्रे करनी है। इसकी स्प्रे के लिए हम आपको मात्रा बता देते हैं। यूरिया आपको दो किलो ले लेना है, फेरस सल्फेट जो वो आपको एक किलो ले लेनी है और उन्नीस परसेंट वाली फेरस सल्फेट आपको एक किलो लेनी है। और जो जिंक है आपको तैंतीस परसेंट वाली एक से डेढ़ किलो ले लेनी है और बुझा हुआ चूना जो आपको वो दो किलो ले लेना है। इन सब चीज़ों को ले लेना है और इन चारों चीज़ों को अलग-अलग घोल बनाना है। और चूने को क्या करना है, मान लीजिए आपको कल स्प्रे करनी है तो आज चूने को आपको भिगो के रख देना है। रात भर भिगो रखा रहेगा, सुबह जो है चूने का पानी जो है वो ऊपर आ जाएगा। उस पानी को आपको जो तीन चीज़ें यूरिया, फेरस सल्फेट और जिंक, इनमें मिलाना है। घोल बना लेना तीनों का और चौथा चूने का पानी इसमें मिलाना है। आप तकरीबन डेढ़ सौ लीटर पानी ले लें और उसमें इन चारों चीज़ों को मिलाकर प्रति एकड़ के हिसाब से अपनी धान की फसल पे स्प्रे कर दें।
अगर आप ऐसा करते हैं तो आपकी जो धान की फसल है उसमें से पीलापन गायब हो जाएगा, ग्रोथ अच्छी होगी और लोहा की कमी, जिंक की कमी, जो भी ये कमियां होंगी इतने, इससे ये एक तरह का पोषक तत्व का काम करेगा और इन चीज़ों का आपकी धान की जो कमियां आ रही हैं उनको दूर करेगा और धान की अच्छी ग्रोथ होगी और धान में हरापन आएगा और दूर से देखने में आपकी धान की फसल अच्छी लगेगी, अच्छे कल्ले निकलेंगे, ग्रोथ अच्छी होगी। और आप इन चीज़ों, अगर बहुत ज़्यादा पानी भरा हुआ तो तब किसान भाइयों अनुरोध है कि आप उस समय स्प्रे ना करें, कम पानी आप स्प्रे कर सकते हैं। और भरे हुए खेत में पानी अगर धान का डूब रहा है पानी से तो उस समय आपको स्प्रे करने की ज़रूरत नहीं है। और आप जिंक और यूरिया और फेरस सल्फेट का आप छिड़काव भी कर सकते हैं। छिड़काव करने के लिए किसान भाइयों आपको 45 किलो यूरिया और 10 किलो फेरस सल्फेट लेके दोनों को मिला के आप प्रति एकड़ के हिसाब से छिड़काव भी कर सकते हैं। अगर आप स्प्रे नहीं करना चाहते हैं तो आप हिसाब से छिड़काव भी कर सकते हैं। तो किसान भाइयों उम्मीद करते हैं हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी। अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाली घंटी दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह अच्छी अच्छी जानकारी मिलती रहे। धन्यवाद।